सो हेलो गाइज, वेलकम बैक तो माई चैनल, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि टेक्स के अंदर वीडियो को कैसे चलाएं, तो वीडियो सुरू करने से पहले एक बार प्रीवी देख लो, तो इस तरह की वीडियो बनाने के लिए हमको सबसे पहले पड़ेगी कैपकट एप की और एक वीपियन की, क्योंकि ये इंडिया में बेहन है, तो हमको दोनो डाउनलोड करने पड़ेंगे, जिसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, देन उसके बाद आपको वो किलिप एड़ करनी है, जो आपको इस टॉक वीडियो अपसनारा इस पर क्लिक करेंगे, और वहां से एक वाइट ओवरले सेलेक्ट कर लेंगे, और उसके बाद उस वाइट ओवरले को जितना हमें चाहिए वीडियो पर हम उसको उतना उसकी नीचे से लगा देंगे, ठीक हो गया, इसको करने के बाद हम जाए उसके बाद हमें जरूत पड़ेगी कलर की, और इसमें कलर जो है वो ग्रीन ही सेलेक्ट करना है, क्योंकि ग्रीन कलर की हमें जरूत पड़ेगी आगे, उसके बाद हम आजाएंगे फॉंट पर और आप अपना जो भी आपका मन पसंद फॉंट है, आप उसे यूज कर सकते है जैसे यह वाला हाँ यह वाला ज्यादा बेटर लग रहा तो मैं इससे सिलेक्ट करता हूं और इसे अपने हिसाब से एकजेस्स कर देते हैं उसके बाद जाना आपको एनिमेशन पर और आपको जो एनिमेशन प्संद है आप उसको लगा सकते हैं जैसे मैं लगा रहा हूँ इससे चीक है अगर ये हो जाने के बाद अब इसे पूरी तरह से इसको नीचे से लियर में लियाना है कुछ इस तरह से जैसे मैंने किया ये हमारा तंग्यार इसके बाद हम इसे एक्सपोर्ट कर लेंगे तो वीडियो एक्सपोर्ट हो चुकी है तो हम आ जाएंगे अपनी पुरानी उसी क्लिप पे और उसके बाद हम जाएंगे एड़ ओवर ले पे और जो अभी एक्सपोर्ट की थी हमने वीडियो हम उसे एड़ करेंगे इसे एड़ करने के बाद हम इसे जूम करेंगे जूम इसले करेंगे क्योंकि जो इसका कलर है वो ग्रीन वाला हम उसे स्लेक्ट करने में हमें आसानी होगी देन कलर पी करेंगे और इसकी इंटेंसिटी और सेडो दोनों अपने हिसाब से सेट कर लेंगे कुछ इस तरह से उसके बाद क्लिप को नॉर्मल जैसे पहले थी वैसे कर देंगे और यह आपका लगभग लगभग तंग्यार हो चुका है उसके बाद अब हम जाएंगे एनिमेशन पर और एनिमेशन से इन पर जाएंगे और फेड इन जो की सबसे पहला ऑप्सन है हम इस पर जाएंगे और इसके बाद इसे हम स्लेक्ट कर लेंगे यह तिंग्यार हो चुकी है आपकी क्लिफ अब इसे हाई एक्सपोर्ट कर सकते हैं तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही आई होप आपको वीडियो पसन आई होगी अगर आप चेनल पर नए हो तो चेनल को सस्क्राइब करो और बेल आइकन दबालो ताकि आपकी मेरी मुलाकात होते रहे और अगर आपने मुझ इस्टा पर फॉल्व निक्या है तो मैं लिंक के डिस्क्रिप्शन पर दे दूगा आप फॉल्व कर सकते हैं